Disbursal date का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Disbursal date का मतलब होता है संवितरण तिथि या अदायगी तिथि, यानी कि जिस दिन कोई पेमेंट किसी को दी जाती है या किसी को कोई पेमेंट की जाती है तो उसको Disbursal date कहा जाता है। यानी कि मान लीजिए आपने कोई लोन लिया और वो लोन तीन तारीख को आपके पास आया, तो वो जो तीन तारीख है उसको आप उसकी Disbursal date कहेंगे। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि अनुदान के वितरण की तारीख अगले सोमवार को निर्धारित की गई थी, तो आप कह सकते हैं the disbursal date for the grant was scheduled for next Monday. या अगर आप ये कहना चाहें कि समय पर भुगतान निश्चित करने के लिए उसने अपने कैलेंडर पर वितरण तिथि अंकित की, तो आप कह सकते हैं she marked the disbursal date on her calendar to ensure timely payment.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।